अनोखी शादी है एक, देखने का क्रेज सबको होता है, किसको नहीं होगा। तो मैंने कहा चलो चलती हूँ मैं भी।
जी हाँ, साइबर सिटी गुरुग्राम का पालम विहार एक्सटेंशन एक ऐसी ही जोड़ी का गवाह बना है जिसे देखकर आप भी कहेंगे भाई वाह। शेरू और स्वीटी की इस शादी में पूरा मोहल्ला बाराती बना। शादी के लिए बकायदा सौ कार्ड छपवाए गए और निमंत्रण भी दिया गया। स्वीटी को बकायदा दुल्हन की तरह तैयार किया गया। शेरू और स्वीटी के फेरों की रस्म अदायगी हुई। शादी के दौरान लोगों में उत्साह देखने को मिला और लोग ढोल नगाड़ों पर झूमते भी दिखे।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपका EduVerse न्यूज एनालिसिस के अंदर। आज है 15 नवंबर 2022 और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं the Hindu newspaper analysis. यहाँ पे हम सिर्फ और सिर्फ न्यूज को डिस्कस नहीं करते, बल्कि उसके साथ उसके बैकग्राउंड को भी डिस्कस करते हैं और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी मैं यहाँ पे डिस्कस करता हूँ। प्री और मेंस दोनों के क्वेश्चन को यहाँ पे डिस्कस किया जाता है। होलिस्टिकली कवर करते हैं the Hindu newspaper को। इवन इसके साथ साथ कोई भी इंपॉर्टेंट न्यूज मुझे ऐसा लगता है कि पीआईबी या फिर अदर न्यूज़पेपर के अंदर कवर की गई है और उसे the Hindu में कवर नहीं किया गया है, तो उसे भी यहाँ पे लेके अलग से डिस्कस किया जाता है। लास्ट तक लेक्चर को देखना है, बहुत ही होलिस्टिकली यहाँ पे हम कवर करते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट आज का न्यूज़पेपर रहने वाला है। सारे टॉपिक्स को हम यहाँ पे बारी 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 देखेंगे। अगर आप इस लेक्चर की पीडीएफ चाहते हैं तो आप हमारा telegram channel EduVerse news analysis को ज्वाइन कर सकते हैं। ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे टेलीग्राम की लिंक दी गई है, वहां से आप डायरेक्ट जाके ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर आप टेलीग्राम में डायरेक्ट जाके सर्च कर सकते हैं, वहां से भी आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर सकते हैं और पीडीएफ को अवेल कर सकते हैं। तो चलिए नजर मार लेते हैं कौन कौन से आर्टिकल आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। तो पहला आर्टिकल जो आज हम डिस्कस करेंगे वो हमारा atomic energy hydrogen power India net zero plan. GS paper 3 environment से रिलेटेड ये आर्टिकल है। इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप जो भी न्यूज पढ़ रहे हैं तो आपको पता होना चाहिए कि वो हमारे सब्जेक्ट के किस पार्ट से रिलेट करता है, जिससे आप स्टैटिक से उसका लिंकेज बना सके। धीरे धीरे आपको यहाँ पे आपके सिलेबस की भी नॉलेज होती जाएगी। चलिए पहले यहाँ पे देखेंगे, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो रिटेल इन्फ्लेशन की बात की गई है। इस इन्फ्लेशन वाले टॉपिक को आगे एक आर्टिकल भी आया हुआ है और, अ, बहुत बड़ी सी न्यूज़ है इन्फ्लेशन से रिलेटेड, तो हम प्रॉपर वे में पूरा डिटेल में डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ एटॉम, ये दूसरा आर्टिकल जो हमारा है atomic energy hydrogen power India net zero plan. तो india का जो प्लान है 2070 तक क्या करने का प्लान है, नेट जीरो कार्बन करने का प्लान है। नेट जीरो कार्बन का मतलब ये है कि कार्बन न्यूट्रल बनने का फॉर्म, अ, हमारा टारगेट है, है ना। कार्बन न्यूट्रल का क्या मीनिंग है? कार्बन न्यूट्रल का मीनिंग ये नहीं होता कि आप जीरो कार्बन प्रोड्यूस कर रहे हैं, है ना। india के अंदर अगर india ने टारगेट रखा है, क्या टारगेट रखा है कि जीरो कार्बन होगा, तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि जीरो, जीरो कार्बन हम इमिट करेंगे। इसका मतलब ये है कि जितना कार्बन हम इमिट करेंगे उतना कार्बन सिंक हम तैयार करेंगे। कार्बन सिंक क्या होता है आप सभी लोगों को पता ही होगा। कार्बन सिंक क्या होता है, जैसे कि फॉरेस्ट हो गया, जैसे कि नेचुरल, अ, आप, अ, समुद्र ले लीजिए, ओशंस ले लीजिए, पॉन्ड्स ले लीजिए, ये सब क्या है, कार्बन सिंक है। ये कार्बन सिंक का काम करते हैं। तो बड़े-बड़े जो फॉरेस्ट हो गए, पेड़ पौधे हो गए, तो वो कार्बन को एब्जॉर्ब करते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। इन्हें हम कार्बन सिंक कहते हैं।
तो जितना एमिशन होगा उतना ही हम क्या करेंगे, उतना ही हम सिंक बनाएंगे। तो ओवरऑल अगर आप जो कोई बाहर से देखेगा तो क्या दिखेगा उसको, जीरो दिखेगा, कार्बन न्यूट्रल दिखेगा। जैसे कि मैथ मैथमेटिक्स में होता है ना, प्लस और माइनस दोनों अगर बराबर बराबर में है तो बाहर से क्या दिखेगा, न्यूट्रल। क्लियर हो गया पॉइंट आपको, है ना। तो ये हमने स्ट्रेटेजी अभी सीओपी 27 हो रहा था, लॉन्ग टर्म स्ट्रेटेजी हमारी क्या है कि सीओपी 27 हमने ये अडॉप्ट किया है लॉन्ग टर्म जर्नी को कि हम 2070 से पहले पहले 2070 तक कार्बन न्यूट्रल बनने की 100% कोशिश करेंगे, हमने ये टारगेट लिया है। फिर कुछ की माइलस्टोन मैं आपको बता देता हूं, India road to net zero. फिर india बताता है कि किस तरीके से हम नेट जीरो इमिशन तक पहुंचेंगे। इंपॉर्टेंट ये हो जाता है सिर्फ टारगेट लेना नहीं, बल्कि क्या स्ट्रेटेजी हमारी रहेगी कार्बन न्यूट्रल बनने के लिए। कुछ की माइलस्टोन है जिन्हें हमें देखना होगा, जैसे कि नेशनल हाइड्रोजन मिशन हमने अडॉप्ट किया, कौन सा मिशन, नेशनल हाइड्रोजन मिशन। ये देखिए 2021 में से लॉन्च किया गया था। इसका एम क्या था, make India a green hydrogen hub. तो ये आपको एक याद रखना है, एक स्कीम एक मिशन, तो ये आपको इंपॉर्टेंट हो गया। At least three fold increase in nuclear capacity, हमें 2032 तक अपने जो न्यूक्लियर कैपेसिटी उसको लगभग थ्री फोर्थ मतलब three by fourth, three fourth को इंक्रीज कर देना है, बाय थ्री फोर्थ से इंक्रीज करना है। अचीविंग एथेनॉल, हमारी जो एथेनॉल ब्लेंडिंग का टारगेट है 20% तक कर देना है 2025 तक। 2025 से पहले पहले हमें 20% तक का जो टारगेट है एथेनॉल ब्लेंडिंग का उसे अचीव करना है। Maximising the use of electric vehicle, electric vehicle के जो यूजेस है उसे हमें मैक्सिमाइज करना है, जिससे पेट्रोल्स वगैरह का पेट्रोल और डीजल के व्हीकल कम हो, जिससे क्या हो इन्वायरमेंटल जो पॉल्यूशन हो रहा है वो कम हो, कार्बन जो निकल रहा है वो इमिट हो रहा है फ्यूल के थ्रू वो कम हो, है ना। ये हमारा टारगेट है। और क्या हमारा टारगेट है, increase climate finance to be the provided by the development nation. तो क्लाइमेट फाइनेंस को हमें बढ़ाना है, क्लाइमेट फाइनेंस के तरीकों को बढ़ाना है। फोर्थ क्या है, सॉरी सिक्स क्या है, the long term strategy aims at keeping global temperature well below 2 degree Celsius. यहाँ पे देखिए 2 degree Celsius and ambitiously 1.5 degree Celsius by the century end. तो हमें इस टारगेट को हमारे की माइलस्टोन हमने 6 रखे हैं, ये आप याद रख सकते हैं। डायरेक्टली इसके ऊपर upsc क्वेश्चन फ्रेम कर देगा और आपसे पूछ लेगा। सीओपी 27 ये देखिए आपके सामने इमेज है, ये है माननीय भूपेंद्र यादव जी जो कि हमारे इन्वायरमेंट मिनिस्टर हैं। इन्होंने ही सीओपी 27 का जो समिट हुआ था इजिप्ट के अंदर उसे अटेंड किया था। तो ये आपको याद रखना है। क्लियर। 18 तक ये समिट चल रहा है, जैसे 18 पूरी होती है वैसे मैं आपको और डिटेल में इसके ऊपर आर्टिकल्स आएंगे तो वहां पे भी हम इस चीज को डिस्कस करेंगे। चलिए, सुप्रीम कोर्ट से force conversion may affect the national security, freedom of religion. हमें फ्रीडम ऑफ रिलीजन मिला है, हम सब जानते हैं ये किस टॉपिक से रिलेट करता है, जीएस पेपर नंबर 2 से रिलेट करता है। आपको धीरे धीरे याद हो जाएगा कौन सा किस पेपर से रिलेट करता है। जीएस पेपर नंबर 2 पॉलिटी से ये रिलेट करता है। ओके, सुप्रीम कोर्ट और जहां इस तरीके से कॉन्स्टिट्यूशनल की चीजें आ जाती हैं वहां आपको ये चीज याद रखना है।
यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा? सुप्रीम कोर्ट ने अभी मंडे को ही कल ही कहा कि religious conversion by means of force, forcefully religious conversion करना एक तरीके से आपका जो रिलीजियस फ्रीडम है उसकी हानि हो रही है आपके, है ना। तो ये पॉइंट यहाँ पे रखा है, तो ये गलत बताया है सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे, और इसके ऊपर बोला है, सेंट्रल को एडवाइस किया है और बोला है कि आप इसके ऊपर सख्त से सख्त कदम उठाएँ और जस्टिस के लिए जो बन पड़े वो आप करिए, है ना। फिर सोलिसिटर जनरल तुषार मेहता यहाँ पे अपना पॉइंट रखते हैं और बताते हैं कि किस तरीके से जो फोर्स कन्वर्जन है, एक्चुअली में कभी-कभी क्या होता है, जो विक्टिम्स होते हैं फोर्स कन्वर्जन का, ऐसा नहीं होगा कि आपको तलवार दिखा के कन्वर्जन किया जाएगा, कई जगह ऐसा भी होता है, बट, uh, रिलीजियस कन्वर्जन अभी बहुत प्रोपेगेंडा चल रहा है कि ऐसा भी कन्वर्जन होता है कि आपको कुछ चीजें से दिखा के, जैसे खाना दिखा के, कुछ जो गरीब लोग हैं ट्राइबल्स एरिया के अंदर जनरली जाता होता है, ट्राइबल एरिया में जो ट्राइब्स वगैरह हैं उनको क्या लालच दिखा के या पैसा दिखा के या थोड़ा सा फैसिलिटी दिखा के उनका क्या कर दिया जाता है, कन्वर्जन कर दिया जाता है। तो जब भी ये तरीके होता हो तो इसको भी हम किस कैटेगरी के अंदर लेके आएँगे, फोर्स कन्वर्जन के अंदर इसको लेके आएँगे। क्लियर हो रहा है पॉइंट आपको? ओके। सोलिसिटर जनरल जो तुषार मेहता जी हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं, सोलिसिटर जनरल हमारे india के तुषार मेहता जी हैं, इनकी फोटो। अब एमिनेंट पर्सनालिटी, जो भी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटी है, मैं उनकी पिक्चर्स भी रखूँगा, जिससे आप क्या करें, आपकी जो जनरल नॉलेज है वो भी बढ़ना स्टार्ट हो जाए। हम देख रहे हैं नॉलेज, अ, अ, अपने बुक्स वाइज तो हम भी डिस्कस कर रहे हैं, थ्योरेटिकल बुक से आप पढ़ ही रहे हैं सारी चीजें, बट ऐसा जनरल नॉलेज भी आपकी इंपॉर्टेंट हो जाती है, याद होना चाहिए आपको। क्या कहते हैं, कहते हैं force conversion where the rampant in the tribal area giving the rice, wheat, cloth etcetera. इस तरीके से चीजों को दे दे के और लोभ प्रलोभन दे दे के यहाँ पे कन्वर्जन होता है। कभी-कभी जो विक्टिम्स होता है उसे खुद नहीं मालूम होता कि वो विक्टिम है। क्लियर? इसके ऊपर चलिए क्वेश्चन करते हैं। अब मैं क्या करूँगा, प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन के साथ साथ कुछ ऐसे क्वेश्चंस को भी डिस्कस करूँगा जो कि हमारे टेस्ट सीरीज के अंदर पूछे गए हैं। तो टेस्ट सीरीज वाले सारे क्वेश्चन को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। Consider the following statement with respect to freedom of religion enriched in the constitution. हमें बताना है कि जो फ्रीडम ऑफ रिलीजन है जो कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर मेंशन है, स्टेटमेंट तीन दी गई है, आप इसे पॉज कीजिए वीडियो को और इसका आंसर देने की कोशिश कीजिए। इसके बाद हम क्या करेंगे, इसके बाद हम इसका आंसर डिस्कस करेंगे। चलिए, आप लोगों ने, मैं आशा करता हूँ कि आप लोगों ने चीज कर ली होगी। अब मैं आपको यहाँ पे बताता हूँ, तीन ऑप्शन है आपके पास। It include the freedom of freedom not to follow any religion, किसी भी रिलीजन को फॉलो ना करना, कि फ्रीडम है आपके पास, हाँ हो सकता है ना, क्यों नहीं हो सकता, आप आपके ऊपर है, आप चाहें तो किसी रिलीजन को फॉलो करें या ना करें, तो मतलब पहला तो करेक्ट है। तो सबसे पहले देखिए ऑप्शन में आइए ए बी सी डी, जहाँ पे पहला हो उसे देख लीजिए, ये पहला है, यहाँ पे पहला, मतलब इन दोनों में वन जो नहीं है, तो इन दोनों को तो आग बंद करके हटा दीजिए कि ये दोनों तो हो ही नहीं सकते, तो दो टू बी कट गया और डी कट गया ऑप्शन में से, है ना। मतलब अब आपके पास कैसा चांस बन चुके हैं, फिफ्टी इज टू फिफ्टी का रेशियो बन चुका है। क्वेश्चन करेक्ट होने के चांसेस आपके यहाँ पे बढ़ गए हैं, है ना। ऐसे क्वेश्चन को सॉल्व करना है, ऐसा नहीं कि आप बस एक स्टेटमेंट को लेके बैठ जाइए। It bars, it bars all religious conversion, क्या ये सभी के सभी रिलीजियस कन्वर्जन में रोक लगाता है?
में भी हो सकता है लगाए या फिर नहीं लगाए, है ना। चलिए कुछ लोग देखिए ऑल है ना, एक तरीके से आप देखिए ना एक्सट्रीम वर्ड है, है ना, कि सपोज कोई ऐसा भी है ना कि जो खुद से होना चाहता है रिलीजियस, मतलब उसको कोई प्रलोभन नहीं, कुछ कोई फोर्स कन्वर्जन नहीं हो रहा, तो खुद से भी होना चाहता है तो वो तो कर सकता है, है ना, क्योंकि हम क्या है सेकुलर देश हैं, हम बिल्कुल अलाउ करते हैं, फोर्सफुली नहीं अलाउ नहीं करते। यहाँ पे क्या मना किया गया है, सुप्रीम कोर्ट ने मना किया है, फोर्सफुली कन्वर्जन को आ, मना किया है, है ना, नेशनल सिक्योरिटी के तहत ये चीज बताइए। नाउ यहाँ पे आप देखेंगे और रिलीजियस कन्वर्जन जो है क्या बार करता है, तो अगर टू को हटा देते हैं तो टू तो देखिए पहले हट गया है। देखिए हमने यहाँ से भी देख लिया कि एक्सट्रीम वर्ड हट लगता, तो अगर आप टू भी सपोज आपको वन नहीं मालूम, अगर आपको ये भी मालूम है कि टू नहीं है तो ऑब्वियसली मतलब बी और डी आपका खत्म हो गया। अब आपको पता है कि वन तो ऑब्वियसली होगा ही होगा, है ना, दोनों तरीके से जा रहे हैं। एक हम ऐसे हैं वन को अगर आपको पता है तो आप कैसे करेंगे, अगर आपको ये पता है कि टू नहीं होगा तो भी आप कैसे करेंगे। तो ऑप्शन थ्री की तरफ चलते हैं। Option three is it is not applicable to foreign national. ये फॉरेन नेशनल्स में एप्लीकेबल नहीं है। ऐसा है क्या? आप सोचिए ना कि क्या क्या फॉरेन से कोई आदमी आता है तो क्या उसे अपना फ्रीडम प्रीच करने की अलाउ नहीं है क्या? वो फ्रीडम अपना प्रीच नहीं कर सकता है, वो फ्रीडम अपना फॉलो नहीं कर सकता है रिलीजन वगैरह पर बिल्कुल कर सकता है। दैट मीन्स थर्ड तो होगा ही होगा। थर्ड मतलब इट इज नॉट एप्लीकेबल, मतलब ये तो गलत होगा, एप्लीकेबल है तो तीसरा भी गया। आपका आंसर क्या हो जाएगा? One only. क्लियर? तो ये आपको इस तरीके से चीजें पता होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट आगे मूव करते हैं हम और नेक्स्ट आर्टिकल की ओर मूव करते हैं। इसके पहले अगर आप लोगों को एग्जाम से रिलेटेड कोई भी डाउट हो रहा है, किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट है आपके मन में एग्जाम से रिलेटेड, या फिर आपके मन में कोई भी डाउट है आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड, या कोई आपको पर्सनल इशू भी आ रहा है, तो आप मुझे यहाँ पे डायरेक्ट डीएम कर सकते हैं, डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। यहाँ पे प्रकाश अंडरस्कोर प्रकाश द्विवेदी मेरा INSTAGRAM का पेज है, तो आप यहाँ पे डायरेक्ट मुझे फॉलो कर सकते हैं और यहाँ पे आप अपनी को, किसी भी प्रकार की कोई भी क्वेरीज को यहाँ पे सॉल्व करवा सकते हैं। क्लियर? पीडीएफ को ज्वाइन करने, पीडीएफ को लेने के लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करना पड़ेगा। EduVerse न्यूज एनालिसिस के नाम से हमारा telegram channel है। आगे बढ़ते हैं और अगर अभी तक आप लोगों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करिए चैनल को, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और पढ़ते रहिए और सीखते रहिए। चलिए आगे चलते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की ओर। And the next article which we are going to discuss is related to Madras High Court sustains validity of Auroville board's order. तो ऑरोविल जो है एक तरीके का आश्रम है, आपको पता होना चाहिए, है ना। ये कहाँ है? Auroville town development plan committee. इसके बारे में हम थोड़ा सा देख लेते हैं। वैसे ये न्यूज इंपॉर्टेंट नहीं है, बट ये जगह इंपॉर्टेंट हो जाती है, तो इसके बारे में थोड़ा सा हम देख लेते हैं। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये कौन है? ये डॉक्टर करण सिंह जी हैं। डॉक्टर करण सिंह क्या है? एक एमिनेंट स्कॉलर है, राज्यसभा मेंबर के, राज्यसभा मेंबर है ये, and had been री नॉमिनेटेड, ये फिर से रीनॉमिनेट हुए हैं, नॉमिनेट हुए हैं chairperson of governing board of Auroville foundation, Auroville foundation के चेयरमैन है। Doctor Singh has been renominated for a term of four year. तो चार साल के लिए ये फिर से यहाँ पे क्या हुए हैं, नॉमिनेट हुए हैं। तो ये आपको याद रखना है। क्लियर? अबाउट ऑरोविल फाउंडेशन के बारे में देख लेते हैं हम, थोड़ा सा नजर मार लेते हैं। Government of India notified the constitution of Auroville Foundation, a statutory body on the 29th January 1991 as per the Auroville Foundation Act 1988. Clear हुआ है? पुडुचेरी के अंदर है ऑरोविल, कहाँ है? पुडुचेरी के अंदर है, है ना। तो ये याद रखना है।
ये आश्रम कहाँ है? पुडुचेरी के अंदर है। Auroville Foundation headed by the chairman is an autonomous seven under the Ministry of Human Resource and Development के अंदर ये आता है। और बात करता हूं मैं इसके अंदर तो Auroville Foundation consist of three authorities, इसके अंदर तीन अथॉरिटी हैं। कौन कौन सी है? The governing board, the resident assembly and the Auroville International Advisory Council. Clear हो गया? कुछ आपको चीजें जो भी हैं आप जाके इसको पीडीएफ से रीड कर सकते हैं। चलिए editorial सेक्शन की ओर मूव करते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट चीज आज हमारे जो आर्टिकल के अंदर है ये है जीएस पेपर नंबर टू और थ्री दोनों से रिलेट करता है। पॉलिटी और इकोनॉमिक्स टॉपिक आपके हो जाते हैं। ईडब्ल्यूएस के ऊपर हमने काफी आर्टिकल डिस्कस कर लिए हैं, बट ईडब्ल्यूएस के आर्टिकल में एक नया पर्सपेक्टिव जोड़ा है। यहाँ पे आर्टिकल क्या, यहाँ पे जो राइटर है वो क्या बात कर रहे हैं, यहाँ पर आर्टिकल जो सॉरी यहाँ पे जो राइटर है वो कुछ नई चीजें यहाँ पे बता रहे हैं। जैसे मनी एज अ मास्टर, ये बोलते हैं कि मनी मनी को बनाता है, मतलब पैसा पैसे को ही बनाता है, ऐसा ही बात कर रहे हैं, है ना। तो कैसा पैसे पैसे को बनाता है वो हमें दे, देखेंगे यहाँ पे। इन्होंने बताया कि किस तरीके से इन्होंने कुछ एग्जांपल दिया, फिर उन्होंने बताया कि मनी as a master, money owning class was despised in many cultures as mere money lenders sucking value out of other works. Okay, after the US civil war, US civil के बाद अब्राहम लिंकन जी कहते हैं, वो क्या कहते हैं कि ड्रीम, उनका ड्रीम होता है कि फ्यूचर कैसा होना चाहिए। मैं बता बताऊं, ये कोटेशन आप अपने आंसर राइटिंग में भी यूज कर सकते हैं। Money will cease to be the master and become the servant of humanity and democracy will rise superior to money power. इन्होंने बताया कि मनी पावर से ऊपर उठ, उठना होगा किसको, डेमोक्रेसी को और ह्यूमैनिटी को। ह्यूमैनिटी और अगर डेमोक्रेसी मनी पावर से ऊपर उठ जाती है तो ही हमारा एक इनका मतलब लिंकन जी का जो था ये ड्रीम था, है ना। लेकिन अभी देखने को मिल रहा है कि अब वो ठंडे बस्ते में जा चुका है लिंकन जी का ड्रीम हाफ नाइनटीन सेंचुरी में। इस समय जो है अगर आप देखेंगे तो जैसे मोनेटेरिज्म, ठीक है, जो है ऊपर आ चुका है, मनी जो है ऊपर आ चुका है वेलफेयर से, है ना। W M is greater than welfare, तो money is greater than welfare हो चुका है। हर समय इंसान को पैसा पैसा और पैसा ही दिखता है और पैसा पैसे को ही बना रहा है, ऐसी बातें कर रहे हैं। जो गरीब लोग हैं वो गरीब होते जा रहे हैं और अमीर क्या होते जा रहे हैं, और अमीर होते जा रहे हैं। इस आर्टिकल के अंदर ये चीज डिस्कस की गई है। कुछ इंपॉर्टेंट चीजें हैं, आप चाहें तो एक बार जस्ट रीड करना है आपको। जैसे कि यहाँ पे मैरियाना मरियाना जी क्या कहती हैं, डिस्क्राइब करती हैं कि rise of financial class in the value of everything, the value of everything, ये बुक आर्टिकल लिखती हैं। बुक के अंदर ये बताती हैं the role of bank and the financial institution was to provide, जैसे कि जो बैंक का रोल है और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का क्या रोल होता है, lubricant to the wheel of the real economy. जो रियल इकोनॉमी हमारी आगे बढ़ती है वो किसकी वजह से बढ़ती है, वो इन बैंकों की वजह से बढ़ती है। क्लियर, इन्होंने इस तरीके से चीजों को बताया। फिर उन्होंने बताया कि innovative ways to making the money from the money also become the faster way to increase the personal wealth. Personal wealth को बढ़ाने के लिए जिनके पास थोड़ा सा भी मनी है वो मनी से क्या बना पा रहे हैं, वो मनी से और मनी को क्रिएट कर पा रहे हैं। क्लियर हो गया पॉइंट। चलिए।
और जो पैसे वाले लोग होते हैं जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसा, वही इन्फ्लुएंस करते हैं गवर्नमेंट की स्कीम्स को, गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को, ज़्यादातर उन्हीं के फेवर में ये स्कीम्स और पॉलिसीज होता है, ऐसा आर्टिक-, आर्टिकल में कहना है, ऐसा ये राइटर्स का कहना है। इन्होंने इनके ये पर्सनल व्यू है जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ। फिर ये कहते हैं कि कॉमन सिटीजन जो कि अर्न करते हैं देयर पर्सनल लेबर, लेबर हो गए, गिग वर्कर्स हो गए, स्मॉल फार्मर्स हो गए, इनफॉर्मल एंटरप्राइजेस हो गए, है ना। तो इनकी, इनकी ये बातें करते हैं, बोलते हैं कि इनके लिए तो कुछ हो ही नहीं रहा है, इनके लिए कुछ कोई पॉलिसीज नहीं है, कोई अच्छे से कोई भी चीज़ें हो नहीं रही हैं, इनके लिए गवर्नमेंट वर्क ही नहीं कर रही, ऐसा ये कहते हैं। ये इनको कौन कंट्रोल कर रहा है, इनको प्रॉपर कैपिटलिस्ट क्लास जो है इसको कंट्रोल कर रही है। फिर यहाँ पे एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट आ जाता है, एक इकोनॉमिक्स का कॉन्सेप्ट आ जाता है जो कि हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। क्या है कॉन्सेप्ट, चलिए मैं आपको बताता हूं। एम्प्लॉयमेंट इलास्टिसिटी। क्या employment elasticity, what do mean by employment elasticity, economy का कॉन्सेप्ट है। आपसे ये कॉन्सेप्ट जो है प्रीलिम्स के अंदर डायरेक्टली पूछा जा सकता है कि व्हाट इज एम्प्लॉयमेंट इलास्टिसिटीज और इसके क्या इंपैक्ट्स, पॉसिबल इंपैक्ट्स क्या क्या हो सकते हैं, है ना। upsc के अंदर ऐसे क्वेश्चन आता है। और अगर आपने इस तरीके से ढूंढ ढूंढ के आर्टिकल में से कॉन्सेप्ट निकाल निकाल के पढ़े हैं, जैसे कि मैं आपको कर रहा हूं, तो आपका हंड्रेड परसेंट श्योरिटी है कि आप चीजों को बिल्कुल गलत नहीं करेंगे। India has the largest number of working age person, हमारे यहाँ सबसे ज्यादा वर्किंग एज के पर्सन है। और वर्क एंड बेटर इनकम, हम क्या किसके लिए वर्क करते हैं, बेटर इनकम के लिए और बेटर वर्क के लिए, बेटर वर्क करते हैं हम किसके लिए, बेटर इनकम के लिए हम कोशिश कर रहे हैं दुनिया के अंदर, लेकिन हमें ये चीज मिल नहीं रही। The Indian economy also among the lowest employment elasticity, India की जो इकोनॉमी वो कैसी है, लोवेस्ट एम्प्लॉयमेंट इलास्टिसिटी है। देखिए ध्यान से सुनिएगा, एम्प्लॉयमेंट इलास्टिसिटीज का क्या मतलब होता है, इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, ध्यान से अगर एक बार सुन लिया तो समझ में आ जाएगा। That is number of job created with each unit of GDP growth. एक जैसे जीडीपी की कितनी ग्रोथ हो रही है, जीडीपी ग्रोथ में जॉब, आप कितनी जॉब क्रिएट करते हैं, आपकी जीडीपी तो बढ़ रही है, आप ये सोचिए कि जीडीपी क्या हो रही है, बढ़ रही है, बट जॉब जो हो रही है घट रही है या कम हो रही है। तो सपोज एक एग्जांपल की मदद से समझाता हूं, जैसे कि किसी भी संस्था की, किसी भी सपोज india की इकोनॉमी कितनी है, सौ रुपए, एग्जांपल ले रहा हूं मैं, है ना, it is just an example. India की इकोनॉमी कितनी है, सौ रुपए, और जो जॉब करने वाले लोग हैं वो कितने हैं यहाँ पे, दस रुपए, सॉरी दस लोग हैं, है ना। दस लोग अगर सौ रुपए कमाएंगे तो अप्रोक्सीमेटली अगर आप एवरेज में निकालेंगे तो ये दस लोग ही मिलकर सौ रुपए कमा रहे हैं, मतलब हर पर्सन कितना कमा रहा है, दस रुपए कमा रहा है। क्लियर हो गया पॉइंट, यहां तक समझ में आया। अगर ये जॉब घटती है या और कम हो जाती है तो सपोज ये जॉब कितनी हो गई, पांच रुपए, पा-, पांच लोग हो गए अब कमाने वाले, तो अगर पांच रुपए, पांच लोग कमाने वाले तो कितने हो गए आप, बीस रुपए पर पर्सन कमा रहे हैं, है ना। क्लियर हो गया पॉइंट आपको, बीस रुपए पर पर्सन के ऊपर आ रहा है। नाउ अब आप सोचिए कि 95 लोग जो है वो गरीब गरीब रह गए सेकंड वाले केस में, और पहले वाले केस में कितने हो गए, 90 हो गए, गरीब ही गरीब रह गए, उनके पास कोई जॉब नहीं, कोई पैसा नहीं है। तो हमें दिख तो रहा है कि हाँ सौ रुपए है, india की इकोनॉमी बढ़िया है, सपोज सौ रुपए से ये इकोनॉमी बढ़ के कितनी हो गई, हजार रुपए हो गई, है ना। लेकिन जॉब करने वाले लोग कितने हैं, दस के दस रह गए। क्लियर हो रहा पॉइंट आपको, दस के दस जितने जॉब करने वाले लोग थे वो उतने ही रह गए और इकोनॉमी बढ़ के हजार रुपए हो गई। तो अब ये दस लोग मिलकर कितने कमा रहे हैं, पर पर्सन सौ रुपए कमा रहा है, है ना। ऐसा हो गया, समझ लीजिए, पर पर्सन कितना कमा रहा है, सौ रुपए कमा रहा है।
अब हमें बाहर से दिखेगा कि हाँ यार इकोनॉमी अच्छी हो रही है, लेकिन एक्चुअल में कमाने वाले ये सिर्फ 10 लोग हैं, 90 लोगों को तो जॉब ही नहीं मिली है। तो ये बहुत ही नेगेटिव सा पॉइंट है जिसे हम कहते हैं एल-, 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 अ, एम्प्लॉयमेंट इलास्टिसिटीज। India के अंदर सबसे लोवेस्ट है। लोवेस्ट का मतलब जीडीपी तो बढ़ रही है, ये, ये कोई भी रेशियो कब लोवेस्ट होता है, या ऊपर वाला ज्यादा हो या नीचे वाला कम हो, या तो जॉब कम हो, मतलब जॉब जो एम्प्लॉय, अनएम्प्लॉयमेंट है वो तेजी से बढ़े, अनएम्प्लॉयमेंट बढ़े और या फिर जीडीपी बढ़े, है ना, तभी तो ये होगा। अनएम्प्लॉ-, सॉरी, अ, जो जॉब है वो कम होगी और जीडीपी बढ़ेगी, तब इस केसेस में तो होता है, है ना, ये रेशियो क्या हो जाएगा, सबसे कम हो जाएगा। क्लियर। तो ये बहुत ही नेगेटिव पॉइंट है। ये क्या दर्शाता है, ये एक इनकम इनइक्वालिटीज को दर्शाता है। ये दर्शाता है कि किस तरीके से समाज के अंदर, सोसाइटी के अंदर इनइक्वालिटीज, इनइक्वालिटीज जो है प्रेवेलेंट है। क्लियर हो रहा है पॉइंट्स आपको? आई होप चीजें क्लियर हो रही होंगी आपको, है ना। मैंने कोशिश की है अपनी बेस्ट देने की आप लोगों को। और India is become one of the most unequal societies बढ़ जाता है इन द वर्ल्ड के अंदर। अनइक्वल सोसाइटी के अंदर हमारा नाम आता है सोशली एंड इकोनॉमिकली दोनों तरीके से। हम सोशली भी बहुत पीछे हैं और इकोनॉमिकली भी पीछे हैं, तो हमें कुछ ऐसे स्टेप्स लेने चाहिए जिसके तहत हम आगे बढ़ सकें। The country's problem of dividing the economic pie to rectify the both historical and social and the new economic discrimination can not be resolve merely by judging the who needs are greater. सिर्फ हमें ये नहीं देखना होगा किसकी नीड्स ग्रेटर है किसकी कम है, है ना। हमें प्रॉपर ओवरऑल डेवलपमेंट की आवश्यकता है। The shape of economy pie must change, so the majority benefit must, uh, faster than the tiny minority of the top. हमें जो इकोनॉमी का जो शेप है वो चेंज करना पड़ेगा। मतलब ऐसा समझ लीजिए ये जो है इकोनॉमी का शेप है, आपको दिख रहा होगा ये इकोनॉमी का शेप है। नीचे वाले लोग जो है बहुत ज्यादा है लेकिन इनकम कम है। ऊपर जो टॉप क्लास के लोग हैं वो क्या है, वो बहुत कम है, पर क्या है, इनकम बहुत ज्यादा है। एक्चुअल में जीडीपी ये ऑन कर रहे हैं एक तरीके से, अगर आप देखेंगे, ये देखिए आपको मैं दिखा देता हूँ, है ना, ऊपर वाले लोग जीडीपी ऑन कर रहे हैं लेकिन नीचे वाले लोग बहुत ज्यादा गरीब हैं। इसको हमें कोशिश करना है ट्रायंगल शेप से कैसे लेके आने के, ट्रेपेजियम इस तरीके का शेप लेके आइए। अगर आप पॉसिबल ही, हमें अभी तो टा-, हम तो कोशिश तो करेंगे कि हम स्क्वायर लेके आए कि सब लोग इक्वल हो जाएं, बट अभी ये पॉसिबल नहीं है। अभी क्या बहुत टाइम लग जाएगा इस सारी चीजों को होने में, अब ये पॉसिबल नहीं है। लेकिन फिर भी हम कम से कम इसको ऐसा तो शेप कर सकते हैं। ये देखिए ये इनोवेटिव है, ये आपको कहीं पे भी किसी भी बुक में नहीं मिलने वाला। अगर आप सोचेंगे किसी बुक में मुझे मिल जाए ये सारी चीजें इस तरीके से इनोवेशन, तो ये आपको, आपको लोगों को भी पता है कि ये नहीं मिलने वाला है, है ना। तो अगर आप इस तरीके से बना के लिख सकते हैं कि हमें ये जरूरत है कि हम ऐसा बढ़ाएं, ये करें, तो आप बिल्कुल कर सकते हैं। ये, ये आपका इनोवेशन है, जैसे कि मैंने आपको इनोवेट करके बताया कि क्या-क्या चीजें हैं। ये देखिए, तो इंडियन इकोनॉमी को आप अगर ये एग्जाम में बना के आएंगे तो मैं बता रहा हूं ऐसा इंप्रेशन जाएगा, वो बोलेगा भाई एग्जामिनर क्या बंदा है यार, क्या लिख के आया है, मजा आ गया, क्या एग्जाम के क्या पर्सपेक्टिव दिया है कि अभी ये है टॉप क्लास के लोग बहुत कम है, इस टॉप क्लास के लोगों को बढ़ाना है, सबसे ज्यादा करना है, मतलब नीचे वाले लोगों को भी ऊपर लेके आना है, है ना, बेस को बढ़ाना है, बेस वालों को ऊपर लेके आना है, ये हमारा क्या है, एम होना चाहिए। क्लियर हो गया पॉइंट। चलिए नेक्स्ट आगे मूव करते हैं हम।
और नेक्स्ट आर्टिकल की ओर मूव करते हैं, फटाफट देखते हैं कौन कौन से आर्टिकल और इंपॉर्टेंट है। अब यहाँ पे देखिए कुछ कुछ हल्की हल्की नीड्स है, आप ये चाहें तो एक बार रीड कर लीजिए, तो कुछ कुछ खास नीड तो है नहीं, तो इसलिए मैंने इसको लिया नहीं है। लेकिन जो हमारे लिए आज इंपॉर्टेंट है, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वो ये है होलसेल प्राइस इंडेक्स। इकोनॉमिक्स का ये फिर से एक आर्टिकल आ जाता है। अब क्या होता है wholesale, wholesale price inflation, wholesale price index क्या होता है, होलसेल इन्फ्लेशन क्या होता है, वो हम देखेंगे। सबसे पहले देखेंगे होलसेल प्राइस इंडेक्स WPI क्या करता है, इन्फ्लेशन, इन्फ्लेशन को मेजर करता है। इन्फ्लेशन मतलब होता है एक तरीके से आपका महँगाई, तो सिंगल डिजिट में बढ़ चुका है अभी, आ, मतलब पहुँच चुका है, मतलब घर घट चुका है, है ना, नीचे आ चुका है। तो पहली बार हुआ है, बहुत मतलब पहली बार तो नहीं हुआ है, बहुत समय बाद ये देखने को मिला है। क्लियर हुआ पॉइंट। चलिए मैंने इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दे रखे हैं, आप इसको जाकर रीड करिएगा। What is whole wholesale price index, जैसे क्या मेजर करता है, it measures the change in the price of goods sold and traded in the bulk by the household businesses and other businesses. Published by, इसको कौन पब्लिश करता है, office of economic adviser, minister of, ministry of commerce industry के अंदर ये आता है। ओके ठीक है, तो मोस्ट वाइडली यूज इंडिकेटर ही आपको याद रखना है। लेकिन हम इन्फ्लेशन के लिए किस इंडिकेटर को यूज करते हैं, हम सीपीआई को यूज करते हैं, ये आपको पता होना चाहिए। बेस ईयर जो है all Indian W W P, W P I का क्या कितना रिवाइज कर दिया गया है, दो हज़ार चार पांच था पहले, उसे अब दो हज़ार सत्रह कर दिया गया है। रिवाइज फ्रॉम 2004-5 टू 2011-12 कर दिया गया है, कब, 2017 में, 2011-12 बेस प्राइस ले लिया गया है। क्लियर हो गया पॉइंट। बेस प्राइस वो होता है, बेस प्राइस से हम कंपेयर करते हैं कि यार इस समय कितनी महँगाई थी, है ना, 2011-12 में उस जितनी महँगाई थी उससे कंपेयर करते हैं कि आज कितनी महँगाई है, तो उसे हम कहते हैं बेस प्राइस। एक बेसिक हमें ईयर भी तो होना चाहिए ना कि किस ईयर से आप मेजर कर रहे हैं। What is consumer price index, क्या होता है CPI, consumer price index, consumer को कितना मिल रहा है एक तरीके से। अब देखिए कॉन्सेप्ट आप बहुत इंपॉर्टेंट है, एक मिनट में क्लियर होगा। होलसेल, आप होलसेल सामान लेने जाते हैं, आप ऐसा समझिए कंपनी से बना और होलसेल उठा लिया आपने, और कंज्यूमर प्राइस मतलब आपको क्या हो रहा है, मल्टीपल जगह से घूमते घूमते आप, आप तक आ रहा है, तो वो हो गया कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। वहाँ पे क्या होगा, टैक्स सब्सिडी ये सारी चीजें इंक्लूड रहेगी, लेकिन होलसेल प्राइस में ये चीजें इंक्लूड नहीं रहेंगी। क्लियर हो गया point. It measures the price changes from the perspective of retail buyers जो होते हैं उनकी पर्सपेक्टिव से देखा जाता है, ये एनएसओ रिलीज करता है। CPI calculate the difference in the price of commodities and services such as food, medical care, education, electronics. Indian जो कंज्यूम करता है वो सब इसके अंदर आ जाते हैं। क्लियर हो गया। अब फोर टाइप ऑफ सीपी जो सीपीआई जो है रिलीज होते हैं, जैसे कि इंडस्ट्रियल वर्कर का कितना है, एग्रीकल्चर लेबर का कितना है, रूरल के अंदर रूरल लेबर का कितना है, रूरल और अर्बन का कंबाइन भी निकालते हैं, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे याद रखना है, इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हो जाती है। Okay, what is the difference between CPI and WPI? इन दोनों में क्या डिफरेंस है? WPI track the inflation at the producer level, WPI जो है इन्फ्लेशन देखता है प्रोड्यूसर लेवल, जो प्रोड्यूस कर रहा है, एंड सीपीआई कैप्चर करता है लेवल ऑफ कंज्यूमर लेवल, जिनको कंज्यूमर है उनको, जैसे हम खरीदने वाले लोग हैं, जो कंज्यूम करने वाले लोग हैं, उन तक जो है उतना कितना इन्फ्लेशन हो रहा है। Okay, WPI does not capture the change in the price of services which CPI does. तो डब्ल्यूपीआई के अंदर याद रखिएगा सर्विसेज नहीं होती है, है ना। अब सर्विसेज कैसे, आप इसको कैसे याद रख सकते हैं, सिंपल से इंफॉर्मेशन है, है ना। आप ऐसा सोचिए कि आपने डायरेक्ट जाके कहाँ से ले लिया, कंपनी में बना सामान और आप गए डायरेक्ट कंपनी से उठा लिया, तो बीच में जो ले आने वाले हैं, डिलीवरी करने वाले हैं, उनका, उनका जो है सर्विस बच गई, आपकी सर्विस नहीं, सर्विस नहीं लगी, तो सर्विस को इंक्लूड नहीं किया डब्ल्यूपीआई के अंदर। लेकिन अगर वही आपको अमेजोन ला के देगा या कहीं से और आपको ऑर्डर अगर आप करेंगे, कोई बंदा ला के देगा, सर्विस करेगा, सपोज भले ही वो आप दुकान से खरीद लें, लेकिन दुकान में भी तो कहीं ना कहीं से कोई लेके आया है ना, दुकान वाले भी तो काम कर रहे हैं ना, तो वो अपना कुछ ना कुछ कट तो लेंगे, तो वो अगर इंक्लूड हो जाता है, सर्विस भी उसके अंदर इंक्लूड हो जाती है, तो उसे हम कहते हैं कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। वो सीपीआई के अंदर इंक्लूड होता है, लेकिन डब्ल्यूपीआई के अंदर इंक्लूड नहीं होता है। In WPI more weightage given to manufacturing goods. WPI के अंदर जो मैन्युफैक्चर गुड्स होते हैं उनको ज्यादा वेटेज दिया जाता है, जबकि सीपीआई के अंदर weightage is given to the food item, तो फूड आइटम्स को ज्यादा वेटेज दिया जाता है सीपीआई के अंदर। क्लियर हो गया पॉइंट्स। चलिए बेस ईयर सीपीआई इज कितना है, 2012, याद रखना है। Recently ministry of labour and employment release करते हैं new series of CPI industrial worker with the base year of 2016। 2016 के बेस ईयर से हमने अभी रिसेंटली इसको रिलीज किया है, है ना। तो ये चीजें आपको कुछ चीजें याद रखनी है, ठीक है। इन्फ्लेशन का टारगेट दिया जाता है आरबीआई को, है ना, जो आरबीआई मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी है उसे टारगेट दिया जाता है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी क्या करती है, एमपीसी क्या करती है, मेजर करती है कि यार कितना कहाँ का इन्फ्लेशन होता है, उसे रेगुलेट करती है, उसके अलग अलग मेजर्स होते हैं। क्लियर। एक क्वेश्चन देख लेते हैं, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ये आया हुआ क्वेश्चन है, है ना, तो इसको अपन डिस्कस कर लेते हैं। चलिए, with reference, with reference to India consider the following statement. पहला स्टेटमेंट है आपके सामने, the wholesale price index in India is available on monthly basis. क्या डब्ल्यूपीआई मंथली बेसिस में अवेलेबल है, ये आपको बताना है। आपका स्टेटमेंट फर्स्ट हो जाता है। सेकंड स्टेटमेंट है, as compare to consumer price index, consumer price index के कंपैरिजन में for industrial worker CPI IW WPI gives the less weight to food article. हमने अभी देखा कि डब्ल्यूपीआई तो फूड में नहीं देता है, ज्यादातर मैन्युफैक्चरिंग गुड्स वगैरह में देता है, जो कि सीपीआई देता है किसमें, फूड्स वगैरह में ध्यान देता है। ओके, तो हमारे लिए दोनों के दोनों सेकंड स्टेटमेंट जो है हमारा सही है, है ना। जब पहला स्टेटमेंट हमारा क्या है, गलत है, ये मंथली बेसिस में रिलीज नहीं होता है। क्लियर हो गया पॉइंट। चलिए नेक्स्ट आगे मूव करते हैं, और आज का the most, the most important article कह सकते हो आप, it is the most important article. आज से ही g20 का समिट जो है स्टार्ट होने वाला है, है ना। अभी g20 का नाम मैंने कल ही आपको याद करवाया था, है ना। आप लोगों को कमेंट सेक्शन के अंदर g20 के नेम को बताना है, है ना। कल ही मैंने बताया, जो कल के लेक्चर नहीं देखे हैं प्लीज जाइए आप लोग और कल का लेक्चर आप लोग देखिए, है ना। वहाँ हमने बहुत डिटेल में डिस्कस की। आज मैं आपको g20 इस तरीके से करवाने वाला हूँ, मैंने खुद से नोट्स भी आप लोगों के तैयार किए हैं। अगर आप वो चाहते हैं तो टेलीग्राम में pdf में आप ले सकते हैं, टेलीग्राम को ज्वाइन करके pdf से आप उसे ले सकते हैं, उसे रीड कर सकते हैं, रिवाइज कर सकते हैं। ओके, अभी बाली के अंदर जो है, अ, समिट होने वाला है, सेवनटीन्थ, सेवनटीन्थ समिट है ये, है ना, वर्ल्ड मोस्ट एडवांस इकोनॉमिक्स का, ये आपको पता होना चाहिए। अभी कुछ पॉइंट्स में डिटेल में डिस्कस करता हूँ। बिफोर that देखिए, बताइए, चलिए यहाँ पे मैंने कुछ क्वेश्चंस भी लिख दिए हैं, ये मेंस के क्वेश्चन है, आप लोगों को ये क्वेश्चन लिखना है अपने आंसर राइटिंग के अंदर, है ना, यू इंक्लूड करना, इन क्वेश्चन को जरूर से जरूर आपको करना है। क्लियर हो गया पॉइंट।
चलिए फटाफट देख लेते हैं व्हाट इज g20। पहले ये बताना है क्या होता है g20, what is its mandate, क्या मैंडेट है इसके अंदर, how does it affect India's economic interest, India के इकोनॉमिक इंटरेस्ट को ये किस तरीके से अफेक्ट करता है, इसको डिस्कस करना है। Clear. Next, do you think that recently g20 summit has turn into the talking shop, एक टॉकिंग शॉप बिल्कुल बन के रह गया, टॉक शो बन के रह गया, आप ऐसा भी कह सकते हैं, बस लोग जाते हैं बात करते हैं, कुछ होता जाता तो है नहीं, है ना। Rather than getting down to the brass track, okay, critically analyse करना है इसको, इस क्वेश्चन को दो क्वेश्चन आपके सामने, चलिए हम बात करते हैं। अब इस देखिए, इसके बाद मैं आपको 100% श्योरिटी दे सकता हूं कि आप बिल्कुल छोड़ दीजिए, बिल्कुल भी टेंशन छोड़ दीजिए, g20 से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन आ गया प्री में, मेंस में, कहीं पे भी आ गया, आपसे बनेगा। ओके, कभी भी आप इंट्रो स्टार्ट कर रहे हैं, सपोज आपको इंट्रो नहीं आ रहा, तो एक फॉर्मल इंट्रोडक्शन आप स्टार्ट कर सकते हैं। मैं रेडीमेड इंट्रो आपको दे रहा हूं। क्या g20 is an informal group of 19 countries. ये कैसा ग्रुप है? एक इनफॉर्मल ग्रुप है ऑफ 19 कंट्रीज का, साथ में यूरोपियन यूनियन का। यूरोपियन यूनियन अपने आप में ग्रुप है, आप लोग को पता ही होगा। विथ रिप्रेजेंटेटिव ऑफ आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक इसके अंदर रिप्रेजेंटेटिव के तौर पे रहते हैं। क्लियर हो गया। टुगेदर g20 मिलके क्या होता है, मेंबर्स रिप्रेजेंट, इसके जो मेंबर्स हैं अगर एक साथ मिला दिया जाए सबकी जीडीपी को, तो वर्ल्ड का 80% जीडीपी जो है कंट्रीब्यूट करता है, इसलिए इसकी इंपॉर्टेंस बढ़ जाती है। इसकी इंपॉर्टेंस इसलिए भी बढ़ जाती है क्योंकि ये 75% ऑफ द वर्ल्ड ट्रेड को कंट्रोल करता है एक तरीके से, इसके अंदर ही 75% ऑफ द वर्ल्ड ट्रेड होता है। साथ ही two by third of the world की पॉपुलेशन, दैट इज 66% ऑफ वर्ल्ड की पॉपुलेशन इसके अंदर रहती है, g20 मेंबर्स कंट्रीज के अंदर रहती है, इसलिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ओके, चलिए देख लेते हैं g20 मेंबर्स के नाम, है ना। आपको मैं एक छोटा सा इंफॉर्मेशन पहले बता देता हूं इसकी ओरिजिन कैसे हुआ था। ओरिजिन की मैं बात करता हूं तो 1997 1999 में फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ था, एशियन फाइनेंशियल क्राइसिस आया था, है ना। उसके ही बाद इसको, अ, एस्टेब्लिश किया गया था। मिनिस्ट्रियल लेवल फोरम हुआ था which emerge after the g7 invites both develop and developing countries. g7 का समिट हुआ था। g7 ने क्या किया था, डेवलप और डेवलपिंग कंट्रीज को बुलाया था कि आइए मिलके बात करते हैं, आपस में कुछ सॉल्यूशन निकालते हैं, बहुत बड़ी फाइनेंशियल क्राइसिस आई है, है ना। जिसके बाद से इसकी पहली मीटिंग 1999 में हुआ था। लेकिन आपको पता होना चाहिए कि लीडर्स की पहली मीटिंग 2008 के फाइनेंशियल क्राइसिस के बाद फर्स्ट लीडर मीटिंग हुई थी 2008 में। ये भी चीज आपको पता होना चाहिए। g20 के मैंडेट्स क्या हैं, जो कि प्रमोट क्या करता है, ग्लोबल इकोनॉमिक ग्रोथ को प्रमोट करता है, ग्लोबली इकोनॉमिक ग्रोथ बढ़े इस चीज को देखता है। इंटरनेशनल ट्रेड को देखता है कि इंटरनेशनल ट्रेड जो है तेजी से बढ़ना चाहिए। Okay, regulation of financial market को देखता है कि फाइनेंशियल जो मार्केट है उसे रेगुलेट करता है। जैसे कि हमने बताया ना कि आप इसको कैसे, देखिए मैं आपको ऐसा याद करवाऊंगा ना कि आप जीवन में भूल ही नहीं पाओगे। आप बोलोगे कि सर मैं भूलना चाहता हूं इसे, पर मैं भूल नहीं पा रहा हूं। अब देखिए ना, ग्लोबल इकोनॉमिक ग्रोथ जीडीपी बहुत बड़ा, हमने कितना देखा 80% ऑफ जीडीपी कंट्रीब्यूट करता है, इसलिए ग्रोथ तो करेगा ही, है ना। फाइनेंशियल मार्केट को क्यों रेगुलेट करता है, क्योंकि फाइनेंस को कौन रेगुलेट करेगा, जो ट्रेड को रेगुलेट करेगा। इंटरनेशनल ट्रेड कौन देता है, क्योंकि 75% जो है ट्रेड है एक तरीके से रेगुलेट हो रहा है, इसके अंदर हो रहा है, तो कहीं ना कहीं ट्रेड को रेगुलेट कर रहा है ना, इंटरनेशनल ट्रेड को देख रहा है, इसलिए इंटरनेशनल ट्रेड को बढ़ावा देता है। रेगुलेट करता है फाइनेंशियल मार्केट, क्यों, क्योंकि जीडीपी और ट्रेड दोनों आ गया, इसलिए फाइनेंशियल मार्केट को भी रेगुलेट करता है। आप क्या भूल पाएंगे, आप ऐसे क्या करना, लिंक करना है टॉपिक को, है ना, तो आप चीजों को याद रख पाएंगे। चलिए मेंबर कंट्रीज के नाम देख लेते हैं। अब चूंकि इसके अंदर आपको पता होना चाहिए g7 ने ही, g7 से इमर्ज हो क्या है, g7 ने ही डेवलप और डेवलपिंग कंट्रीज को बुलाया, तो g7 तो इसका पार्ट हो गई होगा, है ना। आपको g7 का हमने भी कल याद करवाया था, है ना। चलिए g7 की कंट्रीज के नाम याद कर लेते हैं। जूस गर्लफ्रेंड, आपकी गर्लफ्रेंड आपसे क्या डिमांड कर रही है? जूस की डिमांड कर रही है, बोली हमें जूस पीना है, जूस पीना है, जूस पिला दो, जूस पिला दो, आप पिला नहीं पा रहे हो। आप किसके पास जाए? आप g7 के पास गए। g7 ने बोला कि चलो भैया अपन चलते हैं g20 मेंबर्स के पास, ये बड़े लोग हैं और मिलकर देखते हैं। तो इसके अंदर देख लेते हैं Japan, USA, Italy, Canada, England, that is UK, है ना। इंग्लैंड याद रखने के लिए रखा गया है, वैसे यूके है, ओके। जर्मनी और फ्रांस, है ना। जे यू आई सी ई, पहले कैपिटल लेटर्स ले लीजिए सबके, J U I C E G F girlfriend, आपकी, अ, जो गर्लफ्रेंड है वो जूस की डिमांड कर रही है, है ना, ऐसा याद रख सकते हैं। और एक 8 russia को भी इंक्लूड कर लिए, जी एट का जो पार्ट था, ओके। तो Japan, USA, Italy, Canada, England that is UK, Germany, France and Russia, याद हो गया। india हमें पता है कि अभी मैं, india प्रेसिडेंटशिप आने वाली है, 1 दिसंबर से india के पास प्रेसिडेंटशिप आ जाएगी। अभी इस, इस साल कौन ले रहा है? इस साल इंडोनेशिया के पास प्रेसिडेंटशिप है, तो india और इंडोनेशिया याद रहेगा। आई आई से दो आई हो गए, टू आई, दो आंख इसके, 20 है ना, तो दो आंख ऐसा याद रख लीजिए। तो इसके बाद क्या है, फिर चाइना, india का राइवल, राइवलरी है, तो वो भी चाइना भी आ गया, उसने देखा कि india तो आ रहा है तो चलो हम भी चलते हैं। एस वाले याद रखिएगा फिर, है ना, साउथ कोरिया, साउथ अफ्रीका और सऊदी अरेबिया, ये तीन याद हो गए। फिर ऑस्ट्रेलिया अपने आप में क्या है, ऑस्ट्रेलिया क्या है अपने आप में, एक कंटिनेंट है और अपना एक देश भी है, इसलिए एक यूरोपियन यूनियन, हमने पहले डिस्कस किया 19 कंट्रीज प्लस यूरोपियन यूनियन, इसलिए यूरोपियन यूनियन तो याद रहेगा। सबसे बड़ा जहां पे पेड़ पौधे पहुंच जाता है ब्राजील याद रहेगा, अर्जेंटीना याद रहेगा, है ना, नॉर्थ अमेरिका का ही पार्ट है, टर्की और मैक्सिको, ये दोनों भी आपको याद रखना है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं। एक important point, each G twenty country, हर एक जी डी ट्वेंटी कंट्री क्यों इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि ये रिप्रेजेंटेड बाय इट शेर्पा। शेर्पा क्या है? Who plans, who guide, who implement. जैसे सिविल सर्वेंट, सिविल सर्वेंट आप लोग जो बनने वाले हैं, है ना, आप लोग जाएंगे, आप लोग ही पॉलिसीज बनाएंगे, उसको इंप्लीमेंट करवाएंगे, इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है कि शेर्पा, शेर्पा जो है इसके अंदर जाता है, और सॉरी जाते हैं ये लोग और इसको रिप्रेजेंट करते हैं, है ना, टेक्निकल लोग जिनको नॉलेज है एक्चुअल में, है ना, लीडर्स के अलावा भी, ये इसलिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। Why G twenty is important, question आता है कि सर ये जी ट्वेंटी इंपॉर्टेंट क्यों है, क्यों है? इससे ना कैसा भी क्वेश्चन आए आप डील कर लेंगे। इतने पॉइंट हम जितने भी पॉसिबल एस्पेक्ट हैं वो मैंने इसके अंदर कवर किया। क्यों, क्यों इंपॉर्टेंट है ये आप बताइए। जी ट्वेंटी रिप्रेजेंट करता है शेर्पा के द्वारा, रिप्रेजेंट होता है किसके द्वारा, रिप्रेजेंटेड बाय शेर्पा, ठीक है, शेर्पा। जी ट्वेंटी कंट्रीब्यूट करता है 80% ऑफ वर्ल्ड का जीडीपी को, 75% ऑफ वर्ल्ड ट्रेड को कंट्रीब्यूट करता है एंड 60% ऑफ वर्ल्ड पॉपुलेशन को कंट्रोल करता है। ओके, इसके अंदर वर्ल्ड पॉपुलेशन आती है 60%, दैट इज आप कह सकते हो अभी ये बढ़ के 66% हो गई है। Okay, that means almost you can say the two by third population हो चुकी है। क्लियर। चलिए क्यों इंपॉर्टेंट है? इसलिए भी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि ये फ्लेक्सिबल है। जी ट्वेंटी मेंबर जो है enough make to prompt decision and adopt new challenges को अडॉप्ट करने के लिए हमेशा रेडी रहते हैं। इंक्लूसिवनेस है इसके अंदर, जैसे कि ये क्या करता है, क्या करता है, हर साल सिर्फ मेंबर कंट्रीज नहीं आते हैं, उसके साथ साथ इन्वाइट्स करता है कुछ कंट्रीज को, है ना, और कुछ सिविल सोसाइटी, सिविल सोसाइटीज को, उनके मेंबर, सिविल सोसाइटी के मेंबर्स को, एमिनेंट पर्सनालिटीज को भी इन्वाइट करता है। साथ ही कुछ ना कुछ इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन भी इसके अंदर इन्विटेशन रहता है। तो एक बहुत ही होलिस्टिकली कवर करता है। अब बताइए कौन सा ऐसा मेंबर है जो कि परमानेंट इनवाइटी बन चुका है जी ट्वेंटी का? जी हाँ, आप लोग होशियार हैं, आप लोगों ने बताया, बिल्कुल सर, आप लोगों ने सही बताया, स्पेन है। कौन है? स्पेन है। तो स्पेन में भी पॉसिबली देखा जाएगा कि फ्यूचर में स्पेन में भी मेंबर बन जाए, क्योंकि परमानेंट इनवाइटी तो बन ही चुका है। Okay, now facilitated the increase lendings को बढ़ा देता है, है ना, उधार लेने की कैपेसिटी को बढ़ा देता है। ऑल इंपॉर्टेंट बायलेटरल एक्सरसाइज जो, सॉरी, बायलेटरल टॉक होता है, ट्राइलेटरल टॉक हो गया, मल्टीलेटरल जो भी टॉक हो गया मेंबर्स के बीच में, ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है, है ना, ये एक प्लेटफॉर्म प्रोवाइड करवाता है। Work for reform international financial institute, institution के ऊपर रिफॉर्म की बात करता है, ये इसलिए भी इंपॉर्टेंट है। एक एग्जाम्पल भी लिख सकते हैं हम, reform in international tax system के ऊपर, अ, जी ट्वेंटी के द्वारा ही रिफॉर्म करवाया गया था, जिससे कि थ्रू जी ट्वेंटी और ओईसीडी दोनों ने मिलकर बेस इरोजन प्रॉफिट जो शिफ्टिंग है बीईपीएस प्रोजेक्ट के ऊपर काम किया। ऐसा एग्जांपल आपको लिखना है। Okay, played a critical role in ratification of the trade facilitation agreement. तो ट्रेड फैसिलिटेशन एग्रीमेंट के ऊपर फैसिलिटेशन के लिए इसको एक बहुत ही क्रिटिकल रोल प्ले, प्ले करता है, ट्रेड वगैरह अच्छे से होता रहे एग्रीमेंट। क्लियर? चलिए नेक्स्ट मूव करते हैं, चैलेंजेस देख लेते हैं हम क्या क्या चैलेंजेस हैं इसके अंदर जी ट्वेंटी के ऊपर। नो इन्फोर्समेंट मैकेनिज्म, आपको पता होना चाहिए कि कोई इन्फोर्समेंट मैकेनिज्म नहीं है क्योंकि लीगली बाइंडिंग नहीं है। जो भी डिसीजन लेते हैं, है ना, अपने बेसिस में लेते हैं, इसके में कोई भी डिसीजन जो है लीगली बाइंडिंग नहीं होता है। G twenty is a tool kit ranges from the simple exchange of information, simply informa-, information को, आइडियाज को, कुछ बेस्ट प्रैक्टिसेस को हम क्या करते हैं, एग्री करते हैं और उसके ऊपर मेजर्स में टारगेट्स उठाते हैं। तो इट इज नॉट इन्फोर्सेबल, है ना, none, none is it is information, uh, enforceable, याद रखना है। नॉट लीगली बाइंडिंग, जैसे कि मैंने अभी बताया आपको कि ये क्या है, लीगली बाइंडिंग नहीं है, कुछ ऐसा लॉ तो है नहीं, लॉ बनाने वाले ग्रुप तो है नहीं, ये कैसा ग्रुप है, it is just an advisory और कंसल्टिव ग्रुप है, not a legally binding group law making. Okay, no permanent secretariat, इसका कोई परमानेंट सेक्रेटेरिएट नहीं है, परमानेंट ऐसा कहीं नहीं है कि हाँ यहाँ पे इस कंट्री के अंदर परमानेंट सेक्रेटेरिएट है जहां पे, अ, प्रॉपर वे में हर साल सारी चीजें होती रहे, तो ऐसा नहीं है, है ना। इंडिया का इंटरेस्ट क्या है और प्रायोरिटीज क्या है जी ट्वेंटी के अंदर, वो देख लेते हैं। Investigating tax evasion to fight the corruption, corruption से फाइट करने के लिए हमें, हमारे लिए जी ट्वेंटी इंपॉर्टेंट हो जाता है। चॉकिंग टेरर, टेरर फंड, जो टेरर को फंड जाता है उसके तहत हम यहाँ पे बात कर सकते हैं, अपना पॉइंट रख सकते हैं। पेरिस एग्रीमेंट इंपॉर्टेंट हो जाता है, है ना, कि सारा फुल पूरी तरीके से इंप्लीमेंटेशन हो। कटिंग द रिमिटेशन कॉस्ट, जो रिमिटेशन कॉस्ट है उसे कट करने की यहाँ पे india क्या इंटरेस्ट है। Reform in W T World Trade Organization के अंदर कुछ रिफॉर्म लाने की हम यहाँ पे बात कर सकते हैं। क्लियर? तो ये india के इंटरेस्ट है, ये india की प्रायोरिटी है g20 के अंदर, तो ये आप अपने आंसर में पुट कर सकते हैं। पॉसिबली मैं एक्सपेक्ट करूंगा कि इसके ऊपर से क्वेश्चन 100% श्योरिटी के साथ आ सकता है, क्योंकि g20 का मेंबर, जो प्रेसिडेंसी है बहुत समय बाद हमको मिल रही है, ऐसा कह लीजिए पहली बार मिल रही है, आप ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि न्यू एरा स्टार्ट हुआ है, है ना, तो इसलिए india, india के पास जो प्रेसिडेंसी है बहुत समय बाद आई है, इसलिए काफी इंपॉर्टेंट हो जाता है। क्लियर? कुछ की एरिया देख लीजिए, g20 के कुछ कीज एरियाज हैं g20 के, जैसे कि फाइनेंशियल मार्केट के ऊपर काम करता है। ऐसा क्वेश्चन आ जाएगा किस किस टॉपिक में काम करता है, तो आपको याद रखना है tax, fiscal policy, trade, agriculture, employment, energy, fight against the corruption, women's advancement, work place, S D G 2030, inclusive entrepreneurship, climate change, global health, anti terrorism, ये सारे पॉइंट्स की एरियाज के अंदर काम करता है। ओके, सपोज अगर आपको कुछ कंक्लूजन uh, लिखना है, आप क्या कंक्लूजन लिखेंगे? ऐसा कंक्लूजन लिखिए कि बिल्कुल सुनते ही मजा आ जाना चाहिए, है ना। तो आप क्या लिखेंगे? एक रेडीमेड कंक्लूजन दे रहा हूं, रट लीजिए, याद कर लीजिए, जो बन पड़े वो करिए, पर नंबर लेके आइए, सिलेक्शन लेके रहिए, ये हमारा एम होना चाहिए। In today scenario when whole world is a global village, हमारा पूरा का पूरा दुनिया क्या हो चुकी है, एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है। That is so inter, inter, interconnected हो चुकी है, इंटीग्रेटेड कंट्रीज हैं, have to work together to resolve all the global issue. हम सबको एक साथ मिलकर काम करना होगा जिसके तहत हम ग्लोबल इश्यूज को सॉल्व कर सकें। Okay, hence G twenty can provide the vision to bind the all emerging economies like India वगैरह को हमें एक बांध के इमर्जिंग इकोनॉमीज को रख सकते हैं, क्योंकि g7 के अंदर तो लगभग लगभग सारे कैसे देश हैं, डेवलप देश हैं, है ना। तो जो इमर्जिंग इकोनॉमी है वो उसके लिए भी एक प्लेटफॉर्म होना चाहिए जो कि g20 है। तो support and coordinate action to resolve the global issue को हम रिजॉल्व कर सकें, है ना। कुछ करंट इसके अंदर पॉइंट्स मैंने और भी डाल दिए हैं आर्टिकल से भी निकाल के, जैसे g20 कॉमन जो फ्रेमवर्क है वो क्या है, initiative support the low income countries को, ठीक है, endorse by G twenty Paris Club, ये आपको याद रखना है। क्लियर? g20 2023 india जो प्रेसिडेंसी है आने वाली है, जो हमारे पास यहाँ पे हमने सिंबल निकाला है, लोटस का सिंबल है, ये लोटस का सिंबल है, इस तरीके से सिंबल ऑफ होप इसका बताया जाता है। हमने वहां पे लिखा है वसुधैव कुटुंबकम, पूरी की पूरी धरती हमारा परिवार है, वसुधैव कुटुंबकम। Okay, one earth one family and one future, हम सब एक साथ काम करेंगे और आगे ग्रोथ करेंगे, एक अर्थ, एक फैमिली और एक फ्यूचर। आई होप चीजें क्लियर हो रही होंगी और आपको क्लियर हो भी गई होंगी बहुत सारी चीजें। ओके, देखिए हमने सारी चीजें डिस्कस करी, आर्टिकल को और मूव करते हैं थोड़ा सा और हम और कुछ देखते हैं, जैसे कि यहाँ पे इस बार का जो आ, हमारा g20 का समिट होने वाला है उसमें से कुछ पॉइंट्स हैं, आप इसको याद रख सकते हैं, जैसे कि हम किस किस चीज में वर्क करें, जैसे फूड एंड एनर्जी सिक्योरिटी के ऊपर वर्क करेंगे, और क्या हेल्थ पार्टनरशिप के ऊपर for the global infrastructure and investment के अंदर, और डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन के ऊपर भी हम वर्क करेंगे, ये हमारा फोकस एरिया रहेगा। क्लियर हो गया पॉइंट? तो आई होप चीजें क्लियर हो रही होंगी और हमने डिटेल्स में बहुत सारी चीजों को डिस्कस किया यहाँ पे, है ना। आप लोगों ने देखा ही कि सारी चीजें डिस्कस की। अगर कोई भी क्वेरीज है तो आप मुझसे INSTAGRAM में डायरेक्टली मैसेज करके पूछ ही सकते हैं, है ना, नॉर्मल चीज है।
आप लेक्चर को शेयर कीजिए, पसंद आया देखिए बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है सारी चीज़ें आप लोगों के लिए निकालने के लिए, है ना। तो लेक्चर को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, प्यारा प्यारा सा कमेंट कीजिए, है ना, जिससे हमारा भी मोटिवेशन बना रहे। सो, तब तक के लिए कल मिलते हैं आप लोगों से। Thank you very much for the discussion.